हेलो दोस्तों, Avi Mak यूट्यूब चैनल में मैं अरविंद मकवाना आप सबका स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम देखेंगे बायोलॉजी के मोस्ट IMP सवाल जवाब पार्ट टू। तो इससे पहले पार्ट वन आ चुका है, अगर देखना बाकी हो तो आप यूट्यूब पे देख सकते हैं। और इसमें ऐसे सवाल जवाब लिए गए हैं जो मोस्ट IMP है, मतलब प्रीवियस एग्जाम में पूछे गए हैं या तो आने वाले एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो आज के वीडियो में आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले है, जीवाणुओं की साधारण आकृति कैसी होती है? छड़ रूपी होती है। कैसी होती है साधारण आकृति? छड़ रूपी। जो जीवाणु आकार में सबसे छोटे होते हैं वो क्या कहलाते हैं? सबसे छोटे जीवाणु को क्या कहते हैं? गोलाणु। क्या कहते हैं? गोलाणु। तपेदिक रोग किससे होता है? तो वो होता है बैक्टीरिया से। तबे, तपेदिक रोग जो है वो बैक्टीरिया से होता है। मानव की आंत में पाए जाने वाले जीवाणु का नाम क्या है? तो वो जीवाणु है एसरसिरिया, एसरिसिया कोलाई। एसरिसिया कोलाई जो है वो मानव के आंत में पाया जाता है। एंटीबायोटिक्स अधिकांशतया किसमें पाए जाते हैं? तो जीवाणुओं में सबसे ज्यादा एंटीबायोटिक्स पाए जाते हैं। सबसे छोटा जीव कौन सा है? तो वो है माइकोप्लाज्मा। कौन सा है? माइकोप्लाज्मा। हैजा रोग किसके कारण होता है? जीवाणु के कारण होता है। किसके द्वारा दूध खट्टा होता है? तो दूध खट्टा हो जाता है वो किसके द्वारा होता है? बैक्टीरिया के द्वारा। कुष्ठ रोग किसके कारण होती है? जीवाणु संक्रमण के कारण कुष्ठ रोग होती है। सर्वप्रथम विषाणु की खोज किसने की? इवानोवस्की ने सर्वप्रथम जीवाणु की खोज की थी। चेचक के लिए टीके का विकास किसने किया था? एडवर्ड जेनर ने। तो दोस्तों, वीडियो अच्छी तरह से देखना क्योंकि लास्ट में आपकी टेस्ट भी रखी गई है, तो वीडियो पूरा देखना। लास्ट में इसी वीडियो में से आपको सवाल जवाब पूछे जाएंगे जिनके आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देने हैं। दूध के दही के रूप में जमने का कारण क्या है? तो वो कारण है लैक्टोबैसिलस बैक्टीरिया। जो लैक्टोबैसिलस है उनके कारण दूध के दही, दूध को, दूध में से हम दही बनाते हैं।
कौन स्वपोषी होता है? तो स्वपोषी जो है वो शैवाल होता है। टिक्का रोग किसके कारण, किसमें होता है? तो मूंगफली में होता है। टिक्का रोग जो है वो मूंगफली में आता है। एचआईवी द्वारा होने वाला रोग कौन सा है? और एचआईवी का फुल फॉर्म भी यहाँ पे दिया हुआ है, ह्यूमन इम्यूनोडिफिशियंसी वायरस। ये एचआईवी का फुल फॉर्म है, ये भी कई बार पूछा गया है। और उसके द्वारा रोग होता है एड्स। एड्स का फुल फॉर्म है एक्वायर्ड इम्यून डिफिशियंसी सिंड्रोम। ठीक है, दोनों का फुल फॉर्म भी याद रखिएगा क्योंकि एग्जाम में ये भी पूछा जाता है। एचआईवी का ह्यूमन इम्यूनो डेफिशिएंसी वायरस और एड्स का एक्वायर्ड इम्यून डेफिशिएंसी सिंड्रोम। किस शैवाल से आयोडीन प्राप्त होती है? तो वो शैवाल है लेमिनेरिया। मूलांकुर के अतिरिक्त पौधे के किसी भी भाग से विकसित होने वाली जड़ें क्या कहलाती है? वो कहलाती है अपस्थानिक मूल। तो मूलांकुर से अतिरिक्त पौधे की किसी भी भाग से विकसित होने वाली जड़ों को अपस्थानिक मूल कहते हैं। हाइड्रोफोबिया रोग किससे उत्पन्न होता है? विषाणु से। विषाणु से हाइड्रोफोबिया रोग उत्पन्न होता है। किसमें एंजाइम नहीं होते हैं? विषाणु में एंजाइम्स नहीं होते हैं। कुत्ते के काटने से किस विषाणु के द्वारा घात रोग उत्पन्न होता है? तो वो विषाणु है हाइड्रोफोबिया। सार्स यानी एस ए आर एस क्या है? तो वो है विषाणु जनित रोग है। क्या है? विषाणु जनित रोग। खसरा संक्रमण किसके कारण होता है? विषाणु के कारण होता है। शैवालों की कोशिका भित्ति किसकी बनी होती है? सेल्यूलोज की बनी होती है। जंतुओं में होने वाली फुट एंड माउथ रोग किसके कारण उत्पन्न होती है? तो वो है विषाणु के कारण उत्पन्न होती है। आलू में मोजेक रोग का कारक तत्व क्या है? विषाणु है।
केल्प किससे प्राप्त होता है? तो केल्प जो है वो समुद्री शैवाल में प्राप्त होता है। समुद्री शैवाल से केल्प प्राप्त होता है। लाल सागर का लाल रंग किसकी उपस्थिति के कारण होता है? जो लाल समुद्र होता है, लाल सागर होता है, तो उसका रंग किसकी उपस्थिति के कारण होता है? शैवाल की। अगर अगर किससे प्राप्त होता है? शैवाल से प्राप्त होता है। वनस्पति विज्ञान की वह शाखा जिसके अंतर्गत कवकों का अध्ययन किया जाता है वह क्या कहलाती है? तो वो कहलाती है माइकोलॉजी। कवकों की कोशिका भित्ति किसकी बनी होती है? काइटिन व हेमिसेल्यूलोज की बनी होती है। सभी कवक सदैव कैसे होते हैं? विविध पोषी होते हैं। कैसे होते हैं? विविध पोषी। वृक्षों की छालों पर लगने वाले कवक क्या कहलाते हैं? कॉर्टिकोलस कहलाते हैं। तो वृक्षों की छालों पर जो कवक लग जाते हैं उसको क्या कहते हैं? कॉर्टिकोलस। प्रोटीन जो कोशिका के भीतर उपयोग की जाती है वह किसके द्वारा संश्लेषित होती है? मुक्त राइबोसोम्स द्वारा। किसमें क्लोरोफिल नहीं होता है? तो कवक में क्लोरोफिल नहीं होता है। खाली चट्टानों पर उगने वाले लाइकेन को क्या कहा जाता है? सेक्सिकॉल्स कहा जाता है। जापान में लोग किस लाइकेन को सब्जी के रूप में खाते हैं? वो है इंडोकार्पन। मिर्गी की औषधि किस लाइकेन से प्राप्त होती है? परमेलिया से। किससे होती है? परमेलिया। बीजों की प्रकृति किसमें उत्पन्न हुई? तो वो टेरिडोफाइट्स में उपलब्ध उत्पन्न हुई थी, टेरिडोफाइट्स। एजोला क्या है? एजोला एक जलीय फर्न है। क्या है? एक जलीय फर्न।
किसे जैव उर्वरक के रूप में प्रयोग किया जाता है? एजोला को। एजोला को जैव उर्वरक के रूप में प्रयोग किया जाता है। सबसे अधिक क्रोमोसोम किसमें पाए जाते हैं? टेरिडोफाइट्स में सबसे ज्यादा क्रोमोसोम पाए जाते हैं। किस वर्ग के पौधों में बीज बनते हैं परंतु बीज नग्न रूप में पौधों पर लगे रहते हैं? तो वो है जिम्नोस्पर्म। सिल्वीकल्चर वनस्पति विज्ञान की शाखा में किसका वर्णन होता है? शैवालों के संवर्धन का वर्णन होता है। अगर ऐसा भी क्वेश्चन पूछा जाए कि शैवालों के संवर्धन का वर्णन किसमें होता है तो सिल्वीकल्चर में होता है, सिल्वीकल्चर वनस्पति विज्ञान में। या ऐसा पूछा जाए कि शैवालों के संवर्धन के विज्ञान को क्या कहते हैं तो सिल्वीकल्चर, ऐसे भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। आगे देखते हैं, चेचक रोग किसके कारण होता है? तो चेचक रोग जो है वो विषाणु के कारण होता है। गोबर पर उगने वाले कवक क्या कहलाते हैं? कोप्रोफिल्स। क्या कहलाते हैं? कोप्रोफिलस। मूलांकुर से विकसित होने वाली जड़ें क्या कहलाती है? मुसला जड़ें। क्या कहलाती है? मुसला जड़ें। श्वसन मूल किसमें मिलती है? जूसिया में। श्वसन जो मूल किसमें मिलती है? जूसिया में मिलती है। अवस्तंभ मूल किसमें पाई जाती है? गन्ने में। तो गन्ने में अवस्तंभ मूल और श्वसन मूल जो है वो जूसिया में। जड़ें किससे विकसित होती है? मूलांकुर से। गाजर एक क्या है? तो गाजर एक जड़ है। बरगद के पेड़ के तने से लटकने वाली मोटी जड़ें क्या कहलाती है? जो बरगद के पेड़ पे आपने देखा होगा वो जड़ें जो है वो लटक रही होती है, क्या कहते हैं? स्तंभ मूल कहते हैं। क्या कहते हैं? स्तंभ मूल। अब आपकी टेस्ट, जो हमने वीडियो देखा उसी में से आपको यहाँ पे क्वेश्चन पूछे जाएंगे जिनके आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देने हैं। उससे पहले अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, अपने सभी दोस्तों को वीडियो शेयर कीजिए और चैनल सब्सक्राइब करना बाकी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बाजू में दिए हुए बेल को प्रेस कर दे ताकि हर रोज आपको ऐसे ही नए नए वीडियो और सारी जानकारी मिलती रहे। और यदि कोई भी नई गवर्नमेंट जॉब आती है तो उसकी भी डिटेल जो है वो इस चैनल पे दी जाती है, तो चैनल से जुड़े रहिएगा। प्लस इसकी जो PDF पाना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल की लिंक है, और WhatsApp ग्रुप की लिंक भी दी हुई है, तो वहां से जुड़ के आप इसकी फ्री में PDF पा सकते हैं। आगे देखते हैं, सबसे छोटा जीव कौन सा है? तो प्रथम क्वेश्चन है टेस्ट में, सबसे छोटा जीव कौन सा है, कई बार पूछा गया है। दूसरा, कौन स्वपोषी होता है, ये भी पूछा गया है। तीन, चेचक के लिए टीके का विकास किसने किया था? और चार, सेवालों की कोशिका भित्ति किसकी बनी होती है? तो चारों प्रश्नों के जवाब आपको क्रमशः कमेंट बॉक्स में लिखने हैं, जिससे आपका नॉलेज टेस्ट हो जाएगा, आपको भी पता चलेगा इस वीडियो में से आपको कितना याद रहा है। अगर नहीं आते तो फिर से वीडियो देख लीजिएगा, या तो आपको PDF मिल जाएगी, पढ़ लीजिएगा। आशा रखता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching my video.